Hey guys welcome back to my channel. तो मीशो पर देखी मैंने ये वाली Smartwatch जिसके अंदर यहाँ पे बहुत सारे एंड्रॉयड एप्लीकेशंस दिख रहे थे, जैसे कि इंस्टाग्राम, व्हाट्सएप, यूट्यूब और ये सभी। और मैंने इसकी प्राइसिंग देखी, प्राइसिंग बहुत ज़्यादा कम थी, जस्ट सेवन फोर्टी वन है। एंड इसके ऊपर कुछ आप यूपीआई के डिस्काउंट वगैरह यूज़ करोगे तो ये आपको 600 तक देखने को मिल सकती है। तो 600 टू 700 के बीच में इसका प्राइस रहता है। और अगर बात करें इसके फीचर्स की तो फीचर्स तो यहाँ पे काफ़ी सारे बताए हुए हैं और मेरे को बहुत इंटरेस्टिंग लग रही थी ये वॉच, तो मैंने डेफिनेटली इसको परचेज़ कर लिया। एंड आज के इस वीडियो में इसका फुल रिव्यू दूंगा। ये वैसे मेरे को रिसीव हो चुकी है और बताऊंगा कि क्या जो इसके फ़ोटो में बताया था, जो एंड्रॉयड एप्लीकेशन वो वगैरह चलते हैं या फिर नहीं चलते। तो सबसे पहले बॉक्स की बात करें तो बॉक्स यहाँ पे नॉर्मल सा आपको देखने को मिल जाएगा। कुछ हाईलाइटेड फीचर्स मेंशन किए हुए हैं जिसमें से कुछ कुछ काफ़ी अच्छे हैं, जैसे कि वायरलेस चार्जिंग, एनएफसी वाला फीचर है, उसी के साथ ब्लूटूथ कॉलिंग वाला फीचर भी है। एंड बैक साइड में ज़्यादा कुछ इन्फॉर्मेशन नहीं है। बाकी ओवरऑल बॉक्स की क्वालिटी ठीक ठाक देखने को मिल जाती है। बाकी बॉक्स को ओपन करते ही आपको यूज़र मैनुअल देखने को मिल जाएगी। यूज़र मैनुअल के अंदर काफ़ी सारी इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड की हुई है, तो ये सभी आप चेक कर सकते हो। बाकी इस वॉच के साथ आपको वायरलेस चार्जिंग केबल देखने को मिल जाएगी एंड ट्रू वायरलेस चार्जिंग का सपोर्ट देखने को मिल जाएगा इस वॉच के अंदर। यहाँ पे कोई भी पिंस वगैरह नहीं है। बाकी ये Smartwatch इस तरीके से देखने को मिल जाएगी। अगर बात करें फर्स्ट लुक्स की एंड इम्प्रेशन की तो looking wise same to same Apple Watch Ultra जैसी दिखती है। एंड उसी वजह से इसके अंदर यहाँ पे टोटल थ्री बटन्स प्रोवाइड किए हुए हैं एंड तीनों बटन्स जो है ये वर्क करते हैं। ये इनमें से कोई भी फेक बटन नहीं है, जो कि बहुत अच्छी बात है। बाकी क्राउन वर्किंग है इस वॉच के अंदर। बाकी इस साइड में स्पीकर भी प्रोवाइड किया हुआ है, इस साइड में माइक्रोफोन है और बैक साइड में कुछ सेंसर्स वगैरह देखने को मिल जाते हैं। इसके अंदर रिमूवेबल स्टेप्स का ऑप्शन है एंड फोर्टी फोर एम एम के कोई भी स्टेप्स इस वॉच के अंदर आप इंस्टॉल कर सकते हो। यहाँ पे लॉकिंग वाला फीचर जैसा कुछ देखने को तो मिल रहा है, बट ये कोई रियल नहीं है, ये जस्ट ऐसे ही शो के लिए है, तो ये वर्क नहीं करता। ये जो लॉक्स वाला फीचर है ना, ये जस्ट शो के लिए है। बाकी ओवरऑल अगर बात करें इस वॉच के लुक्स की तो लुकिंग वाइज तो देखो सेम एप्पल वॉच अल्ट्रा जैसी है, बट एक ही प्रॉब्लम है कि बेजल्स इसके अंदर बहुत मोटे मोटे देखने को मिलते हैं। यहाँ पे वैसे आप नोटिस कर ही पा रहे होंगे कि चारों तरफ बहुत ज़्यादा बेजल्स है, बट हाँ अगर ब्लैक कलर में कोई वॉच फेस लगाओगे तो विजिबल नहीं होंगे। बाकी आप देख सकते हो ब्लैक कलर के अंदर काफ़ी अच्छे से मैनेज किया हुआ है इन बेजल्स को, बट हाँ अगर आप कोई इस टाइप का वॉच फेस लगाओगे तो क्लियरली आपको जो बेजल्स है वो देखने को मिल जाएंगे, तो इस चीज़ का थोड़ा ध्यान रखना पड़ेगा। बाकी अगर बात करें फीचर्स की तो सबसे पहले अगर बात करें डिस्प्ले की तो इसके अंदर आपको एच डी डिस्प्ले प्रोवाइड किया हुआ है एंड इसकी ब्राइटनेस ठीक ठाक देखने को मिल जाती है। डायरेक्ट आउटडोर सनलाइट में यूज़ करोगे तो कभी कभी प्रॉब्लम हो सकती है। बाकी यूआई की बात करें तो नीचे की तरफ स्वाइप करके नोटिफिकेशन वगैरह चेक कर सकते हो। इसमें राइट की तरफ स्वाइप करके यहाँ पे आपको बहुत सारे ऑप्शंस देखने को मिल जाएंगे। बाकी ऊपर की तरफ स्वाइप करके यहाँ पे आपको ये सभी ऑप्शंस प्रोवाइड किए हुए हैं कंट्रोल पैनल के अंदर। एंड इसके अंदर अगर आप इस तरफ स्वाइप करोगे तो आप वॉच फेसेस चेंज कर सकते हो। तो ओवरऑल ये सभी ऑप्शंस देखने को मिल जाएंगे।
बाकी हाँ, एक अच्छी बात इस वॉच के अंदर ये है कि क्राउन वर्किंग है, तो इस क्राउन को रोटेट करके आप आराम से यूज़ कर सकते हो। बाकी इस बटन को प्रेस करके स्पोर्ट्स मोड आ जाएंगे या फिर आप अपने हिसाब से सेट भी कर सकते हो। इस वाले बटन को प्रेस करके वॉच को ऑन ऑफ कर सकते हो एंड इसको जैसे ही प्रेस करोगे एप्लीकेशंस आ जाएंगे। बहुत सारे एप्लीकेशन इस वॉच के अंदर प्रोवाइड किए हुए हैं, आप देख ही सकते हो। हल्के फुल्के लैग शो होते हैं, बट हाँ ओवरऑल स्मूथ है, कोई ऐसी मेजर प्रॉब्लम नहीं है। बाकी क्राउन को रोटेट करके आप जूम इन और जूम आउट भी कर सकते हो कुछ इस तरीके से। एंड यस, इसके ऊपर टैप करोगे तो आपको मेन्यू स्टाइल चेंज करने का ऑप्शन मिल जाएगा। लाइक आप इसको, आपको इसको डबल बार टैप प्रेस करना पड़ेगा इस बटन को, तो मेन्यू स्टाइल्स चेंज हो जाएगी। इस वॉच के अंदर काफ़ी सारी मेन्यू स्टाइल्स प्रोवाइड की हुई है, तो वो सभी आप मेन्यू स्टाइल चेक कर सकते हो। अभी यहाँ पे मैं एक बार वापस ओपन कर लेता हूँ। तो यहाँ पे इसको कई बार प्रेस करते हैं तो मेन्यू स्टाइल चेंज नहीं होती, तो बार बार कंटिन्यूसली प्रेस करके मैं आपको बता देता हूँ। तो यहाँ पे ये सभी मेन्यू स्टाइल्स है। बाकी अब एक एक करके इसके अंदर एप्लीकेशन चेक कर लेता है। पहला ऑप्शन है इसके अंदर डायलर का, एंड यहाँ से आप किसी को भी कॉल्स वगैरह आराम से प्लेस कर सकते हो एंड स्पीकर की क्वालिटी अच्छी है तो कॉल्स वगैरह आराम से कर पाओगे। उसके बाद है कॉन्टैक्ट्स, कॉल लॉग्स, मैसेजेस, फिर है पेडोमीटर। पेडोमीटर के अंदर स्टेप्स वगैरह एक्यूरेटली काउंट करके बता देगा। उसके बाद स्लीप मॉनिटर जो कि उतना कुछ खास अच्छे से वर्क नहीं करता। उसके बाद सेडिमेंट्री रिमाइंडर है, उसके बाद है remote capture and B T music का ऑप्शन। एंड बी टी म्यूजिक को यूज़ करके आप वॉच के अंदर ही सॉन्ग सुन सकते हो। इसके अंदर इनबिल्ट स्पीकर प्रोवाइड किया हुआ है तो इसकी मदद से आप सॉन्ग्स वगैरह सुन सकते हो। उसके बाद है फाइंड डिवाइस का ऑप्शन, फिर है अलार्म का ऑप्शन। पर दिक्कत की बात यह है कि अलार्म आप इसके एप्लीकेशन से ही लगा सकते हो, वॉच के अंदर अलार्म लगाने का कोई ऑप्शन नहीं है। उसके बाद है सेटिंग्स, जिसके अंदर है हैंड लाइट का option, do not disturb, shock यानी कि basically raise to raise to wake gesture वाला फीचर है। उसके बाद है लैंग्वेज, फिर है टाइम सेटिंग, जिसके अंदर आप वॉच के अंदर ही टाइम सेट कर सकते हो, जो कि बहुत अच्छी बात है। एंड ये फीचर इंपॉर्टेंट है मेरे हिसाब से, तो नहीं तो आपको वॉच को बार बार फ़ोन से कनेक्ट करना पड़ता है टाइम को सिंक करने के लिए। उसके बाद है ब्राइटनेस, आप देख सकते हो अभी फुल ब्राइटनेस पे, पर मुझे थोड़ी कम लग रही है अभी भी। बाकी उसके बाद स्क्रीन टाइम जो कि आप अपने हिसाब से सेट कर सकते हो। फिर है यहाँ पे पासवर्ड लगाने का ऑप्शन, एंड वंस अगेन ये बहुत अच्छा ऑप्शन है इसके प्राइस रेंज को देखते हुए, क्योंकि पासवर्ड वाले ऑप्शन इस प्राइस रेंज में जनरली वॉचेस के अंदर नहीं मिलते, तो ये वॉच उस मामले में प्लस पॉइंट पे है। बाकी नेक्स्ट इसके अंदर ऑप्शन आपको बेसिक से देखने को मिल जाएंगे, अबाउट सेक्शन इस टाइप से देखने को मिल जाएगा। सो ओवरऑल ये सभी ऑप्शन है सेटिंग्स के अंदर। उसके बाद नेक्स्ट यहाँ पे अबाउट सेक्शन वापस अलग से प्रोवाइड किया हुआ है, पता नहीं क्यों। उसके बाद ब्राइटनेस भी अगेन रिपीट हुआ है। उसके बाद इसके एप्लीकेशन का क्यूआर कोड, इसके साथ आपको ह्राई फाइन एच आर वाई ह्राई फाइन का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, तो इसको डाउनलोड करके यूज़ कर सकते हो। फिर है रीसेट और शटडाउन का ऑप्शन, जो अगेन आपको सेटिंग्स के अंदर दे दिया था, तो पता नहीं अलग से क्यों दिया है। उसके बाद है टॉर्च, एंड टॉर्च के अंदर ठीक ठाक ब्राइटनेस देखने को मिल जाती है, बिल्कुल अगर डार्क हो तो इसको यूज़ में ले सकते हो।
उसके बाद नेक्स्ट है इसके अंदर हार्ट रेट का ऑप्शन एंड चेक करते हैं कि हार्ट रेट जो है वो एयर के अंदर शो होती है कि नहीं होती। बाकी मुझे पूरी उम्मीद है कि एयर के अंदर शो हो जाएगी, क्योंकि इस वॉच के अंदर 100% फेक सेंसर्स प्रोवाइड किए हुए हैं, जो कि आप देख सकते हो एयर के अंदर 94 98 रीडिंग बता रहे हैं। एंड ये सिर्फ एक एलईडी लाइट्स प्रोवाइड की हुई है, तो इसकी एक्यूरेसी पे आप बिल्कुल भी रिलाई नहीं कर सकते। तो हाँ, ये जो फीचर्स है हार्ट रेट वाले, ब्लड प्रेशर वाले, उसी के साथ ब्लड ऑक्सीजन वाले, ये सभी फेक है। उसके बाद नेक्स्ट यहाँ पे रन का ऑप्शन है एंड यहाँ पे किलोमीटर बता देता है, पर स्टेप्स नहीं बताता, तो वो इसके अंदर थोड़ी मेरे को दिक्कत लगी। बाकी इसके अंदर तो सिर्फ कैलोरीज बर्न बताता है और वो भी अपन चेक नहीं कर सकते एक्यूरेसी कि कितना क्या एक्यूरेट बता रहा है। बाकी उसके बाद नेक्स्ट यहाँ पे आपको मतलब जो स्पोर्ट्स मोड होता है ना, वो तो लाइक स्पोर्ट्स के फीचर में देने चाहिए ना, अलग से क्यों दिए हुए हैं। I think इनको थोड़े एप्लीकेशन बढ़ाने होंगे, इसलिए इस तरीके से किया हुआ है। बाकी नेक्स्ट इसके अंदर वेदर का ऑप्शन है, इसके अंदर प्रीवियस सेवन डेज का वेदर शो हो जाता है। उसके बाद है नेक्स्ट यहाँ पे स्टॉप वॉच का ऑप्शन एंड स्टॉप वॉच को आप आराम से यूज़ कर सकते हो, काफ़ी अच्छे से वर्क कर लेती है, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। तो यहाँ पे एक बार मैं क्लोज कर देता हूँ। और उसके बाद है मेन्यू स्टाइल, जो कि मैं आपको बता ही चुका हूँ। फिर है लैंग्वेज का ऑप्शन, फिर है ब्रीथ एंड इस वॉच के हिसाब से ब्रीथ करोगे तो आपको हेल्थ बेनिफिट्स मिल सकते हैं एंड यस, एनिमेशन इसके अंदर अच्छे शो होता है। उसके बाद इस सीरी वाला फीचर, तो इससे आपका बेसिकली जो गूगल असिस्टेंट होता है या फिर अगर आईफोन यूज़ करते हो तो सीरी वाला फीचर होता है वो इनेबल हो जाएगा। उसके बाद ड्यूअल मोड प्रोवाइड किया हुआ है। फिर है तो सही यहाँ पे लाइक व्हाट्सएप, फेसबुक, स्काइप और ट्विटर, बट अपन ने जैसा कि देखा था ना फोटोज़ में, तो मेरे को ऐसा लग रहा था कि वो सही में एप्लीकेशन चलता है, पर अभी पता चला कि व्हाट्सएप वगैरह इनके अंदर सिर्फ इनके नोटिफिकेशन आते हैं। लाइक व्हाट्सएप का जो नोटिफिकेशन होगा वो रेस्पेक्टिवली इसके एप्लीकेशन में आ जाएगा, फेसबुक का इसके इसमें आ जाएगा। तो इस तरीके से आप नोटिफिकेशन देख सकते हो, बट हाँ ऐसा नहीं है कि इसके अंदर व्हाट्सएप चल जाएगा, तो इस चीज़ को आप ध्यान में रखना। उसके बाद यहाँ पे ट्विटर और ये सभी है, तो ये सभी का बस वही बात है कि इनके नोटिफिकेशन दिखेंगे बट ये एप्लीकेशन नहीं चलेंगे, तो इस चीज़ को ध्यान में रखना। बाकी ओवरऑल अगर बात करें कंक्लूजन की, तो हाँ अच्छी वॉच है, इसको आप डेफिनेटली कंसिडर कर सकते हो क्योंकि 600 के हिसाब से फीचर्स अच्छे मिल रहे हैं एंड कुछ कुछ इसके प्रोज भी है और कॉन्स भी है, सभी मैं आपको बता चुका हूँ। तो होपफुली ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। बट अगर आप और भी वॉचेस के रिव्यू देखना चाहते हो मीशो पे या फिर एंड्रॉयड वॉचेस के या फिर किसी भी टाइप के ब्रांडेड या फिर क्लोन वॉचेस या कुछ भी बोल लो, अगर इनके आपको रिव्यूज़ देखने हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से कर लेना, क्योंकि डेली टू पी एम पे आपके लिए एक नई स्मार्ट वॉच का वीडियो लाता रहूँगा मैं कंसिस्टेंटली अब, तो आप सब्सक्राइब ज़रूर से करके रखना। एंड यस, अगर ये वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर से कर लेना। मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।